तो गाइस वीडियो स्टार्ट करने के पहले आपके साथ Plan Of Action में डिस्कस करना चाहता हूँ। हम लोग ट्रांसफॉर्मर आर्किटेक्चर कई दिनों से पढ़ रहे हैं और मैंने आपको बता रखा है कि आ, मैंने जानबूझ के ये चॉइस लिया है कि मैं सिंपली एक वीडियो में आपको पूरा आर्किटेक्चर नहीं पढ़ाने वाला। But what I will do is कि सिंस ये आर्किटेक्चर बहुत कॉम्प्लेक्स है तो मैं सबसे पहले चाहता हूँ कि मैं इसके जो छोटे छोटे पीसेज हैं वो मैं आपको अच्छे से समझाऊँ और फिर आपको एक ओवरऑल आर्किटेक्चर का आइडिया दूँ। सो, अभी तक की हमारी जर्नी कुछ ऐसी रही है कि हमने एनकोडर से अपनी पढ़ाई शुरू की थी और एनकोडर में जितने भी कंपोनेंट्स होते हैं वो सब हमने पढ़ लिए हैं। एम्बेडिंग्स का कॉन्सेप्ट हमने पढ़ लिया, पोजिशनल एनकोडिंग पढ़ लिया, self attention, multi head attention, normalization, ये सब कुछ हमने कवर कर लिया। और इस पॉइंट पे we have completed the architecture of encoder. और फिर लास्ट वीडियो में हमने एन decoder का आर्किटेक्चर पढ़ना शुरू किया और decoder में भी हम ये सेम स्ट्रैटेजी यूज़ करेंगे कि हम जो कॉम्प्लेक्स पार्ट्स हैं वो पहले पढ़ लेंगे और फिर ओवरऑल आर्किटेक्चर पढ़ेंगे। सो, अगर आपको याद होगा हमने लास्ट वीडियो में मास्किंग का कॉन्सेप्ट पढ़ा था अटेंशन में, ठीक है। अब आज हम लोग आगे बढ़ रहे हैं और एक और बहुत इंपॉर्टेंट कंपोनेंट होता है decoder का, वो हम आज स्टडी करने जा रहे हैं। सो, अगर आप यहाँ पे देखो तो यहाँ पे जो सेकंड ब्लॉक आपको दिखाई देगा decoder के आर्किटेक्चर में, वो एक मल्टी हेड अटेंशन ब्लॉक ही है। बट अगर आप नोटिस करोगे तो ये थोड़ा सा डिफरेंट है बाकी के मल्टी हेड अटेंशन ब्लॉक से। कैसे? यहाँ पर अगर आप ये एरो देखो और ये एरो देखो, ये दोनों एरोस एनकोडर से निकल के आ रहे हैं, वेयर एज ये वाला जो एरो है वो decoder के अंदर से आ रहा है। जनरली अभी तक आपने जो भी मल्टी हेड अटेंशन ब्लॉक्स देखे हैं, जैसे कि ये वाला ब्लॉक, तो तीनों एरोज एक ही जगह से आ रहे होते हैं। ये देखो यहाँ पर भी, but this is the first instance जहाँ पर नाम तो मल्टी हेड अटेंशन है, बट जो तीन एरोज आ रहे हैं, या यूँ बोला जाए क्वेरी, की और वैल्यू वेक्टर्स आ रहे हैं, वो दो अलग जगहों से आ रहे हैं। तो ये कहलाता है Cross Attention और ये एक बहुत फेमस कॉन्सेप्ट है। और मुझे ऐसा लगता है कि अगर आप decoder का आर्किटेक्चर ठीक से समझना चाहते हो तो आपको मल्टी हेड अटेंशन का ये जो वेरिएंट है, जिसे हम Cross Attention बुलाते हैं, वो आपको अच्छे से पता होना चाहिए। तो हमारा जो आज का वीडियो है वो डेडिकेटेड है Cross Attention के लिए, ठीक है। आज के वीडियो में मैं आपको नॉट ओनली ये समझाऊंगा कि Cross Attention क्या होता है, मैं आपको उसके अंदर का हर डिटेल बताऊंगा और फिर उसके बाद मैं आपको ये भी समझाऊंगा कि क्यों ज़रूरत पड़ी Cross Attention की।
और हम उसको कंपेयर करेंगे कुछ और चीज़ों के साथ जो हमने पास्ट में पढ़ा है। So on the whole very important video, very crucial aspect of the transformer architecture. I am super excited, I really hope आप भी हो। Let's start. अब गाइज हम लोग समझने की कोशिश करेंगे कि Cross Attention एग्जैक्टली होता क्या है, What is Cross Attention, ठीक है। सो यहाँ पर एक डेफिनेशन मैंने लिखा है, एक बार इसको पढ़ते हैं। Cross attention is a mechanism used in transformer architectures, particularly in tasks involving sequence to sequence data like translation or summarization. It allows a model to focus on different parts of the input sequence when generating an output sequence. अब I know ये डेफिनेशन पढ़ के ऐसे दिमाग में बत्ती नहीं जली होगी, तो एक काम करते हैं, एक एग्जाम्पल के थ्रू इस डेफिनेशन को समझने की कोशिश करते हैं। एग्जाम्पल बहुत सिंपल है, और सिंपल इसलिए क्योंकि हमने पास्ट में एग्जाम्पल देख रखा है। Let's take an example of machine translation, जहां पर हम क्या कर रहे हैं, हम एक इंग्लिश सेंटेंस को कन्वर्ट करने की कोशिश कर रहे हैं हिंदी में, ट्रांसलेट करने की कोशिश कर रहे हैं, और ये काम करने के लिए हम एक एनकोडर decoder का हेल्प ले रहे हैं। I hope ये आपको याद आ रहा है, हमने इसके ऊपर काफ़ी काम किया है। सो, होता क्या है सेटअप में कि आपका जो इनपुट सेंटेंस है जो इंग्लिश में है, जैसे यहाँ पर I like eating ice cream, ये सेंटेंस है, आप क्या करते हो, इस सेंटेंस को भेजते हो एनकोडर के पास। अब एनकोडर का एक बहुत सिंपल काम होता है, उसका काम होता है इस सेंटेंस को बहुत अच्छे से समझना, इस सेंटेंस का जो सेंट्रल आइडिया है, जो समरी है, उसको समझना, सो that वो समरी एनकोडर decoder को पास ऑन कर पाए। I hope आपको ये बात पता है। अब बात करते हैं decoder की। Decoder का क्या काम होता है? Decoder का काम बहुत सिंपल है। जैसे ही उसको एनकोडर से ये समरी मिल जाती है, ये सेंट्रल आइडिया मिल जाता है, वो अपना काम स्टार्ट करता है और उसका काम है हिंदी सेंटेंस को जनरेट करना। और decoder ये काम स्टेप बाय स्टेप फैशन में करता है, one step at a time. मतलब वो एक बार में फर्स्ट वर्ड को प्रिंट करेगा, फिर सेकंड वर्ड को प्रिंट करेगा, फिर थर्ड वर्ड को प्रिंट करेगा, एंड सो ऑन। सो इस सिचुएशन में वो टाइम स्टेप वन पे मुझे को प्रिंट करेगा, टाइम स्टेप टू में आइसक्रीम को प्रिंट करेगा, टाइम स्टेप थ्री में खाने को प्रिंट करेगा, एंड सो ऑन। सो ये पूरा का पूरा काम एक ऑटो रिग्रेसिव फैशन में होता है, ठीक है। I hope आपको यहाँ तक कुछ भी नया इंफॉर्मेशन नहीं मिला, आप ये सब कुछ ऑलरेडी जानते हो। बट अब मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूँ। सवाल ये है कि मान लो अभी हम decoder के टाइम स्टेप थ्री पर हैं, हम ऑलरेडी मुझे और आइसक्रीम output करवा चुके हैं, जनरेट कर चुके हैं। अब हम टाइम स्टेप थ्री पे अगला वर्ड जनरेट करना चाहते हैं। तो थोड़ा सोच के बताओ कि अगला वर्ड क्या होगा, ये किस चीज पे डिपेंड करता है। ठीक है, मेरा क्वेश्चन बहुत सिंपल है। decoder का अगला वर्ड क्या जनरेट होगा, ये किस बात पे डिपेंड करता है। अगर आपने अभी तक ये पूरा प्लेलिस्ट रिलीजियसली फॉलो किया होगा तो आई होप आप इस क्वेश्चन को सही से आंसर कर पा रहे हो। अगला वर्ड क्या होगा ये दो बातों पे डिपेंड कर रहा है, मैं आपको बताता हूं। फर्स्ट, इस बात पे डिपेंड कर रहा है कि अभी तक decoder ने क्या जनरेट किया है। सोच के देखो ना, यहाँ पे खाना प्रिंट होना चाहिए और खाना वर्ड प्रिंट होना इस बात पे डिपेंड करेगा कि decoder ने अभी तक क्या जनरेट किया है, राइट। उसने मुझे और आइसक्रीम जनरेट किया है तो ही तो लॉजिकली अगला वर्ड खाना होना चाहिए। So the first thing is what has been generated till now by the generator. This is the first thing जिस पे डिपेंड करेगा कि अभी कौन सा वर्ड जनरेट होगा। सोच के बताओ सेकंड चीज क्या हो सकती है। सेकंड चीज है कि आपके इनपुट सेंटेंस में क्या लिखा हुआ है, या फिर आप यूं बोल सकते हो कि आपको एनकोडर से क्या इंफॉर्मेशन मिल रहा है, राइट। सो अगर मैं समराइज करूं तो हर अगला वर्ड क्या जनरेट करेगा decoder, ये दो बातों पर डिपेंड कर रहा है। पहला, decoder ने अभी तक क्या जनरेट किया है, राइट। सेकंड, उसको इनपुट में क्या मिला है एनकोडर से, या फिर इनपुट सेंटेंस में क्या लिखा हुआ है, ठीक है। सो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ कि what is the input sentence, इस पे भी डिपेंड करेगा। अब अगर आप फर्स्ट वाली चीज पे फोकस करो कि अभी तक decoder ने क्या जनरेट किया है, तो इस बात का इंफॉर्मेशन मैं बहुत आसानी से निकाल सकता हूं यूजिंग what, self attention. क्यों? क्योंकि Self Attention का काम क्या होता है, सेम सेंटेंस में कॉन्टेक्स्ट जनरेट करना। सो अगला वर्ड अपने ही सेंटेंस में और बाकी के वर्ड से कैसे रिलेटेड है, ये बात मुझे कौन बता सकता है, Self Attention. तो पहला प्रॉब्लम तो मुझे Self Attention सॉल्व करके दे रहा है। Let's talk about the second problem. The second problem is कि इस सीक्वेंस का इस सीक्वेंस के साथ क्या रिलेशनशिप है, ये मुझे पता करना है।
आप ऐसे सोच सकते हो कि मुझे इस सीक्वेंस के हर वर्ड का इस सीक्वेंस के हर वर्ड के साथ क्या रिलेशनशिप है वो निकालना है। अगर आप इसको विजुअलाइज करना चाहते हो तो मुझे कुछ ये इंफॉर्मेशन चाहिए, मुझे एक मैट्रिक्स चाहिए जहां पर रोज में हमारे Input सीक्वेंस के सारे वर्ड्स हैं और कॉलम्स में हमारे Output सीक्वेंस के सारे वर्ड्स हैं। हमें हर वर्ड का हर दूसरे वर्ड के साथ क्या रिलेशनशिप है और वो कितना स्ट्रॉन्ग रिलेशनशिप है वो पता करना है। हमें ये पता करना है कि हिंदी का आइसक्रीम इंग्लिश के आइसक्रीम वर्ड के साथ बहुत स्ट्रांगली रिलेटेड है। हमें ये पता करना है कि हिंदी का पसंद इंग्लिश के लाइक से बहुत स्ट्रांगली रिलेटेड है। हमें ये पता करना है कि इंग्लिश का ईटिंग हिंदी के खाना वर्ड के साथ बहुत रिलेटेड है। सो अब एक नया इंटरेस्टिंग टास्क हमारे सामने है कि हमें दो sequences में आपस में क्या रिलेशनशिप है ये निकालना है। और, और ये करने के लिए आपके पास जो मैकेनिज्म है उसी को Cross attention बुलाया जाता है। जब आप सेम सीक्वेंस में सिमिलैरिटी खोजते हो बिटवीन वर्ड्स तो वो काम Self Attention करता है, बट अगर आप दो अलग sequences में सिमिलैरिटी ड्रॉ करने की कोशिश करते हो बिटवीन ऑल द आइटम्स, तो ये काम करने के लिए जो अटेंशन यूज होता है उसी को Cross attention बुलाया जाता है। तो एकदम सिंपल शब्दों में दो sequences के बीच का रिलेशनशिप निकालने का जो तरीका है वही है Cross attention. अब अगर आप वापस जाओ अपने इस डेफिनेशन पे और एक बार पढ़ो, Cross attention is a mechanism used in transformer architecture, particularly in tasks involving sequence to sequence data like translation or summarization. अगला सेंटेंस इंपॉर्टेंट है। It allows a model to focus on different parts of the input sequence when generating an output sequence. So जब मैं ये वर्ड जनरेट कर रहा हूँ तो I can actually go back and see कि किस इंग्लिश वर्ड के साथ सबसे स्ट्रॉन्ग रिलेशनशिप है। यही मुझे Cross attention बताता है। तो I hope मैं आपको एकदम सिंपल शब्दों में समझा पाया कि Cross attention क्या होता है। अब हम थोड़ा डिटेल में घुसेंगे और समझने की कोशिश करेंगे Cross attention काम कैसे करता है, कैसे वो दो sequences के बीच में रिलेशनशिप निकाल पाता है। ये हम लोग नेक्स्ट पढ़ेंगे, the how of Cross attention. अब अच्छी बात यह है कि Cross attention को समझना थोड़ा आसान है और उसका रीजन इस सेंटेंस में आपको समझ में आएगा। देखो यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, Cross attention is conceptually very similar to self attention and that is why Cross attention समझना आसान है, बिकॉज आप Self attention ऑलरेडी समझते हो, right. There is only one problem कि थोड़े थोड़े डिफरेंसेस भी हैं।
Self attention और Cross attention के बीच में आपको कुछ डिफरेंसेस भी दिखाई देंगे। इनफैक्ट मैंने यहाँ पे लिख दिया है कि किन किन एस्पेक्ट्स में आपको डिफरेंस दिखाई देंगे। एक्चुअली तीनों एस्पेक्ट्स में आपको डिफरेंस दिखाई देंगे। जो Input जाता है उसमें भी डिफरेंस है, जो अंदर Processing चलती है उसमें भी डिफरेंस है, और जो Output बाहर आता है उसमें भी डिफरेंस है। बट कंसेप्चुअली दोनों सेम है। I know थोड़ा सा ऐसा लग रहा है जैसे मैं पहेलियों में बात कर रहा हूँ, बट थोड़ी देर में सब क्लियर हो जाएगा। एक काम करते हैं, सबसे पहले डिस्कस करते हैं ये Input एस्पेक्ट और समझते हैं कि Self Attention में क्या Input जाता है और Cross attention में क्या Input जाता है, सो that आप समझ पाओ कि दोनों में क्या डिफरेंस है। तो ये बात समझाने के लिए मैंने यहाँ पे दो डायग्राम्स बना रखे हैं, एक बार दोनों को गो थ्रू करते हैं। Let's first talk about self attention. अब आपने Self Attention डिटेल में पढ़ रखा है, I hope आप मुझे बता पाओगे कि Self Attention में आप Input क्या भेजते हो। सो Self Attention में आप एक सिंगल सीक्वेंस को एज Input भेजते हो। जैसे कि मान लो हमारे पास इंग्लिश में एक सेंटेंस है वी आर फ्रेंड्स, और हमें इन वर्ड्स का कॉन्टेक्चुअल एम्बेडिंग जनरेट करना है। Self Attention का यही काम होता है। तो मैं क्या करूँगा, मैं इन वर्ड्स का एम्बेडिंग या फिर पिछले वाले लेयर से जो कॉन्टेक्चुअल एम्बेडिंग आया है उसको भेजूँगा to the next self attention layer. ठीक है, तो सिंपल शब्दों में Self Attention को जो Input मिलता है वो एक सिंगल सीक्वेंस का एम्बेडिंग होता है या फिर कॉन्टेक्चुअल एम्बेडिंग होता है जो कि प्रीवियस Self Attention लेयर से आ रहा होता है। I hope आपको ये बात याद आ रही है। अब बात करते हैं Cross attention की। सो Cross attention सिंस दो अलग sequences के बीच का रिलेशनशिप निकालने के ऊपर फोकस करता है, तो इसको Input में भी दोनों ही sequences चाहिए। सो इसको वी आर फ्रेंड्स भी चाहिए है और इसको हम दोस्त हैं ये भी चाहिए। सो Cross attention में हम दोनों इनपुट्स भेजते हैं। हम we are friends which is our input sequence, उसका हम एम्बेडिंग या फिर कॉन्टेक्चुअल एम्बेडिंग भेजते हैं, और साथ ही साथ हमारा जो Output सीक्वेंस है हम दोस्त हैं उसका भी हम एम्बेडिंग या कॉन्टेक्चुअल एम्बेडिंग भेजते हैं। तो सबसे पहला डिफरेंस तो हमने यहीं पे स्टैब्लिश कर लिया। Self Attention में सिर्फ एक सीक्वेंस का Input जाएगा, Cross attention में दोनों sequences का Input जाएगा। This is the first point of difference. अब हम बात करेंगे कि इस ब्लॉक के अंदर क्या चलता है।
Processing में क्या डिफरेंस है वो हम लोग नेक्स्ट डिस्कस करेंगे। अब अगर आपको Cross Attention का HOW समझना है तो उसके लिए बस एक प्री रिक्विजिट है, और वो ये है कि आपको Self Attention कैसे काम करता है वो पता होना चाहिए। सो, मैंने पहले यहाँ पर डायग्रामेटिकली फिर से ये समझाया है कि Self Attention कैसे काम करता है, जो डायग्राम्स आप कई बार देख चुके हो, बट एक बार लेट्स गो थ्रू देम, और एक बार जब आपको याद आ जाएगा फिर हम लोग देखेंगे कि Cross Attention में काम कैसे होता है। ठीक है, सो Self Attention में क्या होता है कि अगर आपके पास एक सीक्वेंस है, एक सेंटेंस है, let's say that sentence is we are friends, तो हमें सबसे पहले क्या करना होता है कि उस सीक्वेंस या सेंटेंस के हर वर्ड या फिर आप बोल सकते हो टोकन के लिए एम्बेडिंग जनरेट करनी पड़ती है। एम्बेडिंग या फिर कॉन्टेक्चुअल एम्बेडिंग अगर आप आगे के लेयर्स में Self Attention लगा रहे हो। ठीक है, तो ये जो येलो ब्लॉक है ये आपके हर वर्ड के corresponding embedding slash contextual embedding है। ठीक है, अब होता क्या है कि आपके Self Attention ब्लॉक के अंदर तीन मैट्रिसेस होते हैं, W Q, W K, W V। और जब आप अपने कॉन्टेक्चुअल एम्बेडिंग स्लैश एम्बेडिंग को इन मैट्रिसेस के साथ डॉट प्रोडक्ट कराते हो तो आपको तीन वेक्टर्स मिलते हैं, जिनको आप क्वेरी वेक्टर बोलते हो, की वेक्टर बोलते हो और वैल्यू वेक्टर बोलते हो। सो हम for each word we are getting three vectors, query, key and value. Three for we word, three for are word, three for friends word. ठीक है, एक बार जैसे ही आपको ये नौ वेक्टर्स मिल गए, अब आपको क्या करना होता है कि हर वर्ड के क्वेरी को पकड़ के हर दूसरे वर्ड के की के साथ डॉट प्रोडक्ट करना होता है। इससे हमें अटेंशन स्कोर्स मिलते हैं। सो यहाँ पर यू कैन सी कि हर ग्रीन वाले को हम उठा करके हर पिंक वाले के साथ डॉट प्रोडक्ट कर रहे हैं। ठीक है, फिर हमने आर वाले को लिया और उसका बाकी तीनों से किया, फिर हमने फ्रेंड्स वाले को लिया, बाकी तीनों से किया। ऐसा करने से हमें नाइन अटेंशन स्कोर्स मिलते हैं। यहाँ पे बीच में सॉफ्ट मैक्स, स्केलिंग वगैरह सब होता है, बट ऐसा करने से हमारे पास नाइन अटेंशन स्कोर्स होते हैं। बेसिकली हर वर्ड का हर दूसरे वर्ड के साथ सिमिलैरिटी कितना है ये हमें पता चल जाता है। आप रफली कुछ ऐसा इमेजिन कर सकते हो कि आपके पास ये मैट्रिक्स आ जाता है जहाँ पे हर वर्ड हर दूसरे वर्ड के साथ कितना सिमिलर है ये स्कोर आपके पास है। जैसे वी वी के साथ बहुत सिमिलर है, आर आर के साथ बहुत सिमिलर है, फ्रेंड्स फ्रेंड्स के साथ बहुत सिमिलर है, बट we और फ्रेंड्स में भी कुछ सिमिलैरिटी है। आ, इस तरीके से ये पूरी चीज़ काम करती है। एक बार जैसे ही आपके पास ये वेटेड स्कोर्स आ जाते हैं, आप फिर क्या करते हो, वी वाला वेक्टर को पकड़ते हो, वैल्यू वाले वेक्टर को, और उसके साथ वेटेड सम कैलकुलेट कर देते हो। और ये जो वेटेड सम से निकल के आते हैं तीन वेक्टर्स, यही हैं आपके contextual embeddings. So I hope ये आपको याद आ गया। This is like a revision जो मैंने दोबारा कराया। अब बात करते हैं Cross Attention की। Cross Attention भी रफली यही स्ट्रक्चर फॉलो करता है जो Self Attention में होता है। There is one basic difference and that difference is कि यहाँ पर आप एक सीक्वेंस के बदले दो सीक्वेंस के साथ डील कर रहे हो। So here is the plan. होता क्या है कि आप अपने दोनों sequences के लिए embedding slash contextual embedding generate करते हो। सो यहाँ पर आप देखो, हम दोस्त हैं, इन तीनों वर्ड्स के एम्बेडिंग स्लैश कॉन्टेक्चुअल एम्बेडिंग मेरे पास है। सिमिलरली वी आर फ्रेंड्स, इस पूरे सीक्वेंस के भी हर वर्ड के लिए मेरे पास एम्बेडिंग स्लैश कॉन्टेक्चुअल एम्बेडिंग है। ठीक है, अब यहाँ पे आता है मेजर डिफरेंस। सबसे इंपॉर्टेंट डिफरेंस क्या है कि आप जिस तरीके से क्वेरी वैल्यू और की वेक्टर्स कैलकुलेट करते हो वो डिफरेंट हो जाता है। सो यहाँ पर भी आप क्वेरी की और वैल्यू वेक्टर कैलकुलेट करते हो, बट वो थोड़े वियर्ड तरीके से होता है। कैसे, मैं आपको बताता हूँ। आप के जो क्वेरी वेक्टर्स हैं वो आता है आपके output सीक्वेंस से। इसका मतलब ये हुआ कि यहाँ पर अगर हम इंग्लिश टू हिंदी translation कर रहे हैं तो मेरा output सीक्वेंस इज हिंदी। तो जब भी मैं क्वेरी वेक्टर्स बनाऊंगा वो मैं हिंदी के वर्ड से बनाऊंगा, और जब भी मैं की एंड वैल्यू वेक्टर्स बनाऊंगा वो मैं बनाऊंगा Input सीक्वेंस से, मतलब इंग्लिश से। तो यहाँ पर आप नोटिस करो कि यहाँ पर भी आपके Cross Attention ब्लॉक के अंदर तीन मैट्रिसेस ही हैं, W Q, W K, W V. But notice करना कि जब भी आपका हिंदी वर्ड आएगा तो हिंदी वर्ड सिर्फ डब्ल्यू क्यू के साथ डॉट प्रोडक्ट होगा, जिससे आपको एक क्वेरी वेक्टर मिलेगा, और ये क्वेरी वेक्टर होगा आपके हिंदी वर्ड के कॉरस्पॉन्डिंग। ठीक है, सिमिलरली यहाँ पे देखो, ये दोस्त का एम्बेडिंग आया और वो डॉट प्रोडक्ट हुआ डब्ल्यू क्यू के साथ, जिससे आपको क्वेरी वेक्टर मिला for your Hindi word. And similarly है के लिए भी आप डब्ल्यू क्यू से डॉट प्रोडक्ट कर रहे हो और आपको क्वेरी वेक्टर मिल रहा है of your Hindi word. So basically इस पॉइंट तक क्या हुआ है कि मेरे हिंदी वाले सेंटेंस में जितने भी वर्ड्स थे हर वर्ड के कॉरस्पॉन्डिंग मेरे पास एक एक क्वेरी वेक्टर है। ठीक है, अब बात करते हैं इंग्लिश वाले सेंटेंस की। तो इंग्लिश वाले सेंटेंस क्या होता है, वो डब्ल्यू के के पास भी जाएगा, डब्ल्यू वी के पास भी जाएगा, और दोनों से डॉट प्रोडक्ट होगा। तो रिजल्टिंग में क्या होगा कि हमारे पास दो वेक्टर्स आएंगे। सो मेरे पास हर इंग्लिश वर्ड के लिए एक की वेक्टर होगा और हर इंग्लिश वर्ड के लिए एक वैल्यू वेक्टर भी होगा। सो यू कैन सी, एक मेरे पास वी का की वेक्टर है और एक मेरे पास की का, एक मेरे पास वी का वैल्यू वेक्टर है। सिमिलरली आर वर्ड भी डब्ल्यू के के साथ डॉट प्रोडक्ट हो रहा है, डब्ल्यू वी के साथ डॉट प्रोडक्ट हो रहा है, और इससे मुझे K R as in key of R मिल रहा है और वैल्यू ऑफ आर मिल रहा है। और यहाँ पे K of friends and V of friends मिल रहा है। So this is the biggest difference, यही होता है सबसे बड़ा डिफरेंस। यहाँ पे एंड में आपके पास 9 वेक्टर्स ही हैं, बट द डिफरेंस इज कि आपके पास, uh, for every, uh, Hindi word you have one query vector and for every English word you have one key and one value vector. That's the only difference. ठीक है, अब एक बार आपके पास ये 9 वेक्टर्स आ गए तो आगे का काम बिल्कुल सेम है। फिर से आप क्या करते हो, हर क्वेरी वेक्टर को उठाते हो। जैसे आपने हम के क्वेरी वेक्टर को उठाया और इन तीनों रेड वालों के साथ या पिंक वालों के साथ डॉट प्रोडक्ट करते हो। सिमिलरली आप ये दोस्त का क्वेरी को उठाते हो और तीनों पिंक वालों के साथ डॉट प्रोडक्ट करते हो, है के क्वेरी को उठाते हो और फिर इन तीनों के साथ डॉट प्रोडक्ट करते हो। फिर से हमारे पास 9 स्केलर वैल्यूज आ जाती हैं, उसके ऊपर हम सॉफ्ट मैक्स लगाते हैं, स्केलिंग लगाते हैं, उससे हमें हमारे अटेंशन वेट्स मिल जाते हैं। और ये 9 अटेंशन वेट्स क्या रिप्रेजेंट कर रहे हैं, ये 9 अटेंशन वेट्स काइंड ऑफ ये मैट्रिक्स जनरेट कर रहे हैं, जहाँ पे हमें हमारे हर Input सीक्वेंस का वर्ड हर Output सीक्वेंस के वर्ड के साथ कितना क्लोजली सिमिलर है ये पता चलता है। जैसे कि हम और वी बहुत सिमिलर है, दोस्त और फ्रेंड्स बहुत सिमिलर है, और हैं और आर बहुत सिमिलर है। ये इंफॉर्मेशन मैं निकाल पा रहा हूँ with the help of Cross attention. और जैसे ही मुझे ये सारे वेट्स मिल जाते हैं तो मैं फिर वैल्यू वेक्टर का यूज़ करके वेटेड सम करके मेरा फाइनल कॉन्टेक्चुअल एम्बेडिंग जनरेट करता हूँ। So this is the main difference guys. अगर आपको Self Attention पता है तो उसमें बस एक मेजर डिफरेंस ये आया कि आपने अपने Output वाले सेंटेंस से सिर्फ क्वेरी वेक्टर्स जनरेट किए और आपने अपने Input वाले सेंटेंस से सिर्फ keys and values vector generate किए। और यही देखो यहाँ पे लिखा भी हुआ है, I guess आपको दिखाई दे रहा है, ये देख रहे हो, ये है आपका की, यहाँ से जो भी वेक्टर आ रहा है उसका की कैलकुलेट कर रहे हो, और ये है आपका वैल्यू। और ये जो नीचे से आ रहा है, I use some other colour, और ये जो नीचे से आ रहा है ये है आपका query. So this is K, this is V and this is query. ठीक है, यही इस डायग्राम में दिखाया हुआ है। सो आई रियली होप मैं आपको समझा पाया HOW लेवल पे Cross attention कैसे काम करता है। मैं आपको ये जस्टिफाई कर पाया कि सच में जो आपका Cross attention है it is conceptually very very close to Self attention. ठीक है, तो अब हमने दो चीज़ें देख ली कि Input कैसे डिफरेंट होता है दोनों के लिए, आपका 1 सीक्वेंस वर्सेस 2 सीक्वेंस वाली बात, और Processing स्टेप में क्या डिफरेंट होता है। I hope आपको यहाँ तक समझ में आ गया। अब बस हम लोग डिस्कस करेंगे कि ये पूरी चीज़ करने से Output में क्या डिफरेंस आया, हमें फ़ायदा क्या मिला Cross attention लगा करके। सो, हमें Input और Processing के बीच में क्या डिफरेंस है वो तो समझ में आ गया है।
अब हम समझेंगे कि जो output निकल के आता है Self Attention से और जो output निकल के आता है Cross Attention से, उन दोनों में क्या डिफरेंस होता है, ठीक है। सो पहले हम लोग left side of the diagram पे फोकस करेंगे जहाँ पे Self Attention का ब्लॉक बना हुआ है। So you can see Self Attention में क्या होता है कि आप अपने हर टोकन के लिए या वर्ड के लिए एक एम्बेडिंग भेजते हो। तो this is embedding of V, this is embedding of R and this is embedding of friends. और यहाँ पे अंदर कैलकुलेशंस चलती हैं। एंड में हमें जो output मिलता है वो होती हैं contextual embeddings for each of my words. So in a way आप इसको बुला सकते हो कॉन्टेक्चुअल एम्बेडिंग ऑफ वी, इसको आप बुला सकते हो कॉन्टेक्चुअल एम्बेडिंग ऑफ आर, और इसको आप बुला सकते हो कॉन्टेक्चुअल एम्बेडिंग ऑफ फ्रेंड्स। और मैंने आपको एकदम फर्स्ट वीडियो में बताया था Self Attention के कि आप समझने के पर्पस से कुछ इस तरीके से इस पूरे इक्वेशन को या इस पूरे के पूरे प्रोसेस को, अ, लिख सकते हो in terms of an equation. मान लो अगर आपको पता करना है कि कॉन्टेक्चुअल एम्बेडिंग ऑफ वी कितना है, तो कॉन्टेक्चुअल एम्बेडिंग ऑफ वी बनता है embedding of V, embedding of R और एम्बेडिंग ऑफ फ्रेंड्स के वेटेड सम से, जहां पे वेट बताता है similarity. So you can see कि कॉन्टेक्चुअल एम्बेडिंग ऑफ वी 0.8% मिलके बना है एम्बेडिंग ऑफ व्यू से, वी से, 0.1% बना है आर के एम्बेडिंग से और 0.1% बना है फ्रेंड्स के एम्बेडिंग से। एग्जैक्टली यही नहीं हो रहा होता है अंदर, but this is a good, uh, representation of the entire operation. Similarly R का जो कॉन्टेक्चुअल एम्बेडिंग है उसमें सबसे ज़्यादा कंपोनेंट आ रहा है आर के खुद के एम्बेडिंग से, और बाकी 15% आ रहा है वी से और 10% आ रहा है फ्रेंड से। सिमिलरली आपके फ्रेंड्स के कॉन्टेक्चुअल एम्बेडिंग में हाईएस्ट परसेंटेज जो कंट्रीब्यूशन है वो फ्रेंड्स की एम्बेडिंग का है, 20% वी से है और 0.1% आर से है। I hope आपको ये बात समझ में आ रही है। ये काइंड ऑफ मैंने आपको रिविजन कराया। अब अगर आपको ये बात समझ में आ गई कि Self Attention block for every embedding produces a contextual embedding, जो कि रफली आपको ये कैलकुलेट करके देता है, तो फिर Cross Attention में क्या चलता है, क्योंकि Cross Attention में आप दो sequences भेज रहे हो। सो यहाँ पे भी बहुत सिंपल है, आपको यहाँ पर भी कॉन्टेक्चुअल एम्बेडिंग्स मिलती हैं। कितनी कॉन्टेक्चुअल एम्बेडिंग्स मिलती है? The answer is जितने आपके output सीक्वेंस में वर्ड्स हैं। जैसे हम दोस्त हैं, यहाँ पे 3 वर्ड्स हैं, तो आपको यहाँ पे 3 कॉन्टेक्चुअल एम्बेडिंग्स मिलेंगी। One will be CE of हम, one will be CE of दोस्त and one will be CE of है। अगर यहाँ पे सिर्फ दो वर्ड्स होते, मान लो हम और दोस्त, तो यहाँ पे सिर्फ दो एम्बेडिंग्स बनती। तो प्लीज डोंट गेट कंफ्यूज, आपको हमेशा Cross Attention से जो Output वेक्टर्स मिलते हैं उनका नंबर एग्जैक्टली उतना ही होता है जितना आपका Output सीक्वेंस में नंबर ऑफ वर्ड्स होते हैं। ठीक है, आई होप आपको ये बात समझ में आ रही है। और ये रिप्रेजेंट क्या करते हैं वो देखो यहाँ पे हमने लिख रखा है। यहाँ पे भी you can get it the same way कि Output, uh, कॉन्टेक्चुअल एम्बेडिंग कैलकुलेट करने में हमने क्या किया, ये पता किया कि हर Input एम्बेडिंग का कंट्रीब्यूशन कितना है। जैसे कि हम हिंदी वाले का, आ, जो कॉन्टेक्चुअल एम्बेडिंग है वो 50% वी से बना है, 30% आर से बना है और 20% फ्रेंड से बना है। सिमिलरली दोस्त का जो कॉन्टेक्चुअल एम्बेडिंग है वो 20% वी से बना है, 20% आर से बना है और 60% फ्रेंड से बना है। और है का जो कॉन्टेक्चुअल एम्बेडिंग है वो 30% वी से है, 40% आर से है और 30% फ्रेंड से है। सो चीज़ बिल्कुल सेम हो रही है। द ओनली डिफरेंस इज कि इस बार ये सारा का सारा काम दो sequences में डिवाइडेड है और आप Output सीक्वेंस के लिए कैलकुलेशन कर रहे हो in terms of Input sequence. That's it, this is what Cross Attention is. So अब मैंने बहुत डिटेल में आपको समझा दिया कि Input के पॉइंट ऑफ व्यू से क्या डिफरेंस है, Processing के पॉइंट ऑफ व्यू से क्या डिफरेंस है और एंड में Output के पॉइंट ऑफ व्यू से क्या डिफरेंस है। तो आई होप आप किसी को भी आप समझा पाओगे कि Cross Attention क्या होता है, Self Attention से सेम होते हुए भी क्या डिफरेंसेस हैं Self Attention के साथ। ठीक है, तो इतना हमने अभी तक कवर किया। अब गाइस एकदम सच सच बताना कि Cross Attention पढ़ करके थोड़ा ऐसा लग रहा है कि कुछ ऐसा ही हमने पहले भी पढ़ा है। अगर आपके दिमाग में ये बात आ रही है तो मैं बहुत खुश हूँ। इसका मतलब ये है कि आपने अभी तक जो भी इस प्लेलिस्ट में पढ़ा है आपका दिमाग उसको रिटेन कर रहा है। Uh, guess what, Cross Attention is actually very similar to something that we have read in the past, and that thing is Bahdanau and Luan attention, जो हमने इस प्लेलिस्ट में कुछ वीडियोस पहले पढ़ा था। सो आई वुड रिकमेंड आप एक बार इस प्लेलिस्ट में पीछे जा करके ये वीडियो देखो, Bahdanau attention versus Luan attention. वहाँ पे हम Transformers नहीं पढ़ रहे थे, हम बहुत सिंपल एनकोडर decoder आर्किटेक्चर पढ़ रहे थे जो कि आर एन एन बेस्ड होते थे। बट वहाँ पे भी अगर आपको याद हो कि हर अगले हिंदी वर्ड को प्रिंट करने के पहले मैं क्या करता था कि मैं हर हिंदी वर्ड का सारे के सारे इंग्लिश वर्ड्स के साथ सिमिलैरिटी निकालता था। यहाँ पे देखो वो इक्वेशन लिखा हुआ है, we use to calculate contextual vectors या कॉन्टेक्स्ट वेक्टर बुला रहे थे हम इसको। तो कॉन्टेक्स्ट वेक्टर हमें हर टाइम स्टेप पे देना होता था और वो कॉन्टेक्स्ट वेक्टर कैलकुलेट कैसे हो रहा था, sigma alpha I J H J. ये अल्फा आई जे क्या है, similarity between the current, uh, decoder output and all the encoder inputs. और ये करने के लिए अलग-अलग टेक्निक्स थे। Bahdanau अटेंशन में हमने, अ, न्यूरल नेटवर्क लगाया था, लुओंग अटेंशन में हमने डॉट प्रोडक्ट ही किया था। तो यहाँ पे भी बिल्कुल सेम चीज़ हो रही है, आप दो sequences के बीच में सिमिलैरिटी ड्रॉ करने की कोशिश कर रहे हो। Cross attention भी सेम काम करता है। सो यहाँ पे हम ना थोड़ा सा it will start making sense कि जो ट्रांसफॉर्मर आर्किटेक्चर के क्रिएटर्स हैं उन लोगों के दिमाग में चीज़ें कैसे हो रही थी, उन्होंने इस अटेंशन से इंस्पिरेशन ली। इनफैक्ट अगर आप पेपर में जाओगे तो आपको यहाँ पर इस पर्टिकुलर सेक्शन में ये लाइन देखने को भी मिलेगी। यहाँ देखो लिखा हुआ है in encoder decoder attention. By the way ये लोग Cross attention को एनकोडर decoder अटेंशन बोल रहे हैं। The queries come from the previous decoder layer, ठीक है, क्वेरीज आपके output सीक्वेंस से आ रही है, हिंदी से आ रही है, decoder से आ रही है। And the memory keys and values came from the output, output of the encoder. Key और वैल्यूज आउट एनकोडर से आ रहा है। This allows every position in the decoder to attend over all the positions in the input sequence. This mimics the typical encoder decoder attention mechanism in sequence to sequence models such as this. ये बात हो रही है Bahdanau और लुओंग अटेंशन की, ठीक है। तो यहाँ पर बस एक लाइन ही है, बट आपको थोड़ा समझ में आएगा कि किस तरीके से इन लोगों ने इंस्पिरेशन ड्रॉ की है Bahdanau और लुओंग अटेंशन से, ठीक है। सो आई होप ये वाला पॉइंट क्लियर हो गया। अगर आप भूल चुके हो, I would recommend एक बार जाके वीडियो देखो, आपका दिमाग ऑटोमेटिकली कनेक्शंस ड्रॉ करने लगेगा। अब गाइज एक लास्ट डिस्कशन कर लेते हैं कि Cross attention कहाँ कहाँ यूज़ होता है। सो, कई जगहों पे Cross attention यूज़ होता है, स्पेशली ऐसी जगहों पे जहाँ पे आपको दो अलग टाइप के sequences मिलते हैं, एक Input में और एक Output में। ऐसी जगहों पे Cross attention बहुत यूज़ होता है। सिंपल तो एग्जांपल हो गया मशीन translation, क्वेश्चन आंसरिंग, इन सब जगहों पे दो sequences आपको मिल रहे हैं। बट अगर आप कभी मल्टी मॉडल डेटा के साथ काम कर रहे हो, मतलब आपके पास Input में एक मोडालिटी है, Output में दूसरी मोडालिटी है। फॉर एग्जाम्पल आप काम कर रहे हो, अ, इमेज कैप्शनिंग के साथ, जहाँ पर आप Input में एक इमेज दे रहे हो और Output में एक टेक्स्ट निकल के आ रहा है। तो इस तरह के सिचुएशन में इन दोनों sequences के बीच में, अ, सिमिलैरिटी ड्रॉ करने के लिए आप Cross attention यूज करते हो।
या फिर text to image generation systems हुए, तो एक तरफ आपको टेक्स्ट मिल रहा है, दूसरी तरफ वहाँ से आपको इमेज जनरेट करना है, तो ये भी दो अलग sequences हैं, इनके बीच में सिमिलैरिटी निकालने के लिए आप Cross attention यूज़ करोगे। या फिर आप टेक्स्ट टू स्पीच टाइप का सिस्टम बना रहे हो, तो ये भी दो अलग sequences हैं, इनके बीच में सिमिलैरिटी ड्रॉ करने के लिए you would use cross attention. So cross attention is something जो आप आगे काफ़ी देखने वाले हो, Deep Learning में, एल एल एम्स बनाने में, जेन ए आई में। So it is a very important concept and that is why आपको इसके बारे में अच्छा खासा आइडिया होना चाहिए। सो इन एनी केस हमने Cross attention इसलिए पढ़ा बिकॉज हम ट्रांसफॉर्मर आर्किटेक्चर बहुत अच्छे से पढ़ना चाह रहे हैं और उसमें ऐसा लग रहा है जैसे ये एक इंपॉर्टेंट कंपोनेंट है। एंड गेस व्हाट, हमने इस कंपोनेंट को भी स्टडी कर लिया। अब we are going to do decoder architecture next. I am super excited about it. I really hope आप भी बहुत एक्साइटेड हो। आई एम, आई नो आप बहुत वेट कर रहे हो and I will try to bring that video as soon as possible. अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक करना, और अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज़ डू सब्सक्राइब। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय।